नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज हमारे यहाँ पे जुड़ने का सबसे मेन रीज़न है कि एक जो कंसेप्ट है, गलत जो कंसेप्ट स्टूडेंट्स के बीच में मार्केट में चल रहा है एग्जामिनेशंस को लेकर, गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस को लेकर, हम उसी जो कंफ्यूजन है उसे हटाने के लिए, एक्सपंज आउट करने के लिए हम और आप जुड़ रहे हैं। मैं ये सोचता हूं कि क्या आपके गवर्नमेंट एग्जाम में सक्सेस नहीं होने के या कमजोरी का कारण क्या मैं तो नहीं हूं? क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे जो है गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस को लेकर बहुत तरह के कंफ्यूजन में जी रहे हैं और जब तक वो कंफ्यूजन हटेगी नहीं तब तक जो है सफलता मिलने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, काफी देर होती है। तो आज उस कंफ्यूजन को हटाने के लिए जो हम सभी जुड़े हैं, और आइए मैं उस कंफ्यूजन को जो किस एग्जामिनेशंस में किस तरह के पैटर्न्स हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं, कितना किसका वेटेज है, उसे देखिए, जिससे कि आपके मन में जो एक कंफ्यूजन है गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस को लेकर, एक जो गलत कंसेप्ट बच्चों ने बना के रखी हुई है, उस गलत कंसेप्ट को हमें ठीक करना है, जिससे कि आप सभी बच्चों का जो है फायदा हो सके और आप जल्द से जल्द जो है एक गवर्नमेंट जॉब को पा सके। क्योंकि हमारा बस उद्देश्य यही है कि हमारे स्टूडेंट्स मार्केट में जो भी बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं उनको जॉब जितना जल्द से जल्दी मिल सके, बस यही हमारी अंतरात्मा से हमेशा आप सभी बच्चों के लिए जो है दुआ निकलती है। तो आइए देखते हैं कि क्या चीज है। आइए देखिए, पहले तो हम बात करते हैं कि किस एग्जामिनेशंस में किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज है, मतलब है कि किस सब्जेक्ट से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं। जैसे कि ये जो शीट आप है ये एसएससी लेवल के एग्जामिनेशंस का है, ssccgl का। तो देखिए ये आपका रहा प्री मेंस डिस्क्रिप्टिव टोटल, ये आपके सारे लेवल रहे, English, maths, reasoning, GK, GS. तो देखिए बच्चों, प्री में अगर आप एसएससी के लेवल की बात करें तो उसमें English में 25 नंबर के क्वेश्चन, 25 मतलब जो क्वेश्चंस आते हैं, मैथ्स से 25 क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग से 25 क्वेश्चन और जीएस से 25 क्वेश्चन। और मेंस में जैसे कि आप एसएससी के बारे में जानते होंगे 200 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, मैथ्स में भी 200 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग से कुछ नहीं आती है, जीके जीएस से भी कुछ नहीं आती है। फिर आइए डिस्क्रिप्टिव की बात करें तो अगर एसएससी के डिस्क्रिप्टिव की बात करेंगे तो मेंस में आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, English में भी लिख सकते हैं, लेकिन हम बात यहाँ पे कर रहे हैं English में। तो डिस्क्रिप्टिव में मेंस में आपके जो है एसएससी के डिस्क्रिप्टिव में 100 नंबर की English की है, मैथ्स से कुछ नहीं आ रही है, रीजनिंग से जीरो है, जीके जीएस से भी जीरो है। तो अगर आप ओवरऑल टोटल मार्क्स की बात कर रहे हैं, अगर आप ओवरऑल टोटल मार्क्स की आप बात करें तो देखिए English में टोटल आपका है लगभग 325 मार्क्स आती हैं, मैथ्स में डिस्क्रिप्टिव जोड़ने के बाद जो है आप 225 मार्क्स के करीब क्वेश्चन आ रही है। रीजनिंग से 25 क्वेश्चन है, मतलब कि 50 मार्क्स से क्वेश्चन आ रहे हैं। और जो है जीके जीएस से भी जो है 25 क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं तो 50 मार्क्स से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पे आप देख के समझ सकते हैं कि किस सब्जेक्ट का, किस लैंग्वेज का जो है कितना वेटेज चल रहा है। English तीन सवा तीन सौ नंबर, मैथ्स 225 के आसपास, जीके में 50 नंबर, जीएस मतलब जो है और आपका रीजनिंग में भी 50 नंबर। और ये एक जो गलत कंसेप्ट बना के रखी है बच्चों ने, क्योंकि मैं देखता हूं जो मार्केट में जो अभी चल रहा है, सभी बच्चों को देखता हूं कि एक भेड़ चाल में वो चल रहे हैं। अगर वो अकबर पढ़ रहा है तो मैं भी अकबर पढ़ूंगा, वो बाबर पढ़ रहा है तो मैं भी बाबर पढ़ूंगा। पढ़ना अच्छी बात है, लेकिन बच्चों ये थ्री इडियट मूवी नहीं चल रही है जीवन में, ये जीवन है। थ्री इडियट मूवी में रणछोड़ दास ने कहा कि ज्ञान जहां भी बटे उसे ले लो, समेट लो। लेकिन बच्चों ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, यहाँ पे ज्यादा ज्ञान के चक्कर में पड़ेंगे तो जो ज्ञान की जरूरत है एग्जामिनेशंस में वो आप कवर नहीं कर पाएंगे, और फिर जाके जो है आपको काफी लेट होता चला जाएगा अपने जो जरूरत है उस गवर्नमेंट जॉब की उसे पाने में। तो देख लीजिए बच्चों, सीधी सी बात है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है कि एसएससी लेवल के एग्जाम में आपके English 300 प्लस, मैथ्स 200 प्लस, रीजनिंग से 50 नंबर और जीके जीएस से 50 नंबर। तो उसी के वेटेज में जिस जितने नंबर के आ रहे हैं उसी वेटेज में आपको भी मेहनत करना चाहिए। और बड़ी मजे की बात मैं बताता हूं जो अगले स्लाइड में है, उसे देख के थोड़ा सा और आपको हो सकता है कंसेप्ट क्लियर हो। आइए देखते हैं। अब देखिए टोटल मार्क्स की बात करते हैं, maths, reasoning, English, GK GS. तो देख लीजिए जीके जीएस English का देख लीजिए क्या परसेंटेज है, लगभग 54% मार्क्स के क्वेश्चन जो है English से आ रहे हैं, 38 टू 40% मार्क्स के क्वेश्चन आपके मैथ्स से आ रहे हैं, 4% जीके जीएस से आ रही है और 4% जो आपके रीजनिंग से आ रही है। तो बच्चों ये जो कंसेप्ट आपने जो ये सेक्शन है, ये जो आपका सेक्शन है, ये सेक्शन, इस पे भी आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये एक जो है बहुत बड़ा पोर्शन को आपको कवर कर रहा है। 50% प्लस, 50 से प्लस मेजोरिटी जो है इसी सेक्शन में है। तो अगर आप इस पे ध्यान देते हैं तो आप ज्यादा चीजों को जल्दी जल्दी कवर कर सकते हैं। वो कैसे, वो देख लीजिए आप। अब देखिए नंबर ऑफ चैप्टर्स, सबसे मजेदार पोर्शन आपका नंबर ऑफ चैप्टर्स। ये रहा आपका English का, मैथ्स का, रीजनिंग का और जीके जीएस। एक अप्रोक्स चैप्टर की बात हो रही है। English में लगभग आपके 16 चैप्टर्स हैं, अगर वर्ड वर्ड को ऐड करेंगे तो 20-22 हो जाएंगे, बट लगभग मेजर जो बातें हो रही है। वर्ड में 3-4 और जोड़ दीजिए तो 20-22 चैप्टर्स मान लीजिए। मैथ्स में मैंने मैथ्स के जो टीचर्स हैं, बहुत सारे शिक्षक हैं गणित के, उनसे पूछा तो अधिकतर शिक्षक कहा कि वही 24-25 के आसपास चैप्टर्स हैं सर।
रीजनिंग में भी बड़े बड़े टीचर्स मैंने बात की तो उन्होंने कहा कि सर 16 70 चैप्टर्स के आसपास है वर्बल नॉन वर्बल मिलाने के बाद। जीके जीएस में पहली बात तो सेवन सब्जेक्ट्स हैं, सात सब्जेक्ट्स हैं और उन सात सब्जेक्ट में नब्बे प्लस चैप्टर्स हैं, प्लस आपको जो है करंट अफेयर जो पर डे का है वो भी पढ़ना है। तो देख लीजिए आप यहाँ पे, यहाँ पे मान लीजिए 16 से 20 चैप्टर के करीब है, यहाँ 24-25 चैप्टर है, यहाँ पे 15-16 चैप्टर है और यहाँ पे 90 चैप्टर्स, 90 चैप्टर्स। तो is it possible for a human being to crunch so many things in GS within such a short span of time? क्या किसी इंसान के लिए इतने कम समय के अंदर इतने सारे चैप्टर्स को रट्टा मारना क्या पॉसिबल है? और अगर पॉसिबल भी है तो किस कीमत पे? टाइम कंज्यूम होगी, काफी ज्यादा टाइम लगेगी। और देखो बच्चों, मैं बस ये कहना चाहता हूं कि चैप्टर के हिसाब से आप समझ लीजिए कि 16 चैप्टर के करीब, 24 चैप्टर, 16 चैप्टर के करीब और वहां पे 90 चैप्टर, मतलब 5 टाइम्स, 6 टाइम्स, 4 टाइम्स इतना ज्यादा आपको पढ़ना है। मतलब ये तीनों English, मैथ, रीजनिंग तीनों एक साथ भी जोड़ दोगे तब भी जो है उससे पीछे ही रहेगा। मतलब तीन सब्जेक्ट में जितना आप टाइम दे रहे हैं उतना पूरा अकेला जो है जीके जीएस को टाइम देंगे तब जाके वो चीजें कवर होती है। तो आइए देख लीजिए इसमें कंप्लीट करने में आपको टाइम कितना लगेगा। टाइम ड्यूरेशन English का अगर आप सारे चैप्टर की बात करें तो 6 से 8 महीने के आसपास आपको लगते हैं। 6 टू 8 मंथ्स में English अच्छे से तैयारी होती है। मैथ्स में मैंने टीचर से बात की तो उनका कहना है कि 8-9 महीने का एक सिलेबस होता है, अगर रेगुलरिटी के साथ क्लास होगी तो 8 टू 9 मंथ्स में पूरी हो जाती है। रीजनिंग टीचर्स के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो वो कहते हैं कि 4 मंथ्स मैक्सिमम जाएगी, 3 टू 4 मंथ्स में अलग-अलग टीचर जो है जिनका जो स्टाइल है उसके हिसाब से पूरा कर रहे हैं। अब आइए जीके जीएस, इसमें अगर आपको कंप्लीट करना है तो 3 इयर्स तो आप लेके चलिए, 2 से 3 साल तो मिनिमम लगना ही है, चाहे आप कितने भी 30 मार्क खा क्यों ना हो। क्यों? क्योंकि 90 चैप्टर्स हैं, प्लस जीके जीएस है, प्लस चैप्टर के डीप में जाना होगा, बहुत ज्यादा अनलिमिटेड क्वेश्चंस वहां पे दिखेंगे, एक तरह से इन्फिनाइट दिखता है हमें। तो वो बहुत ही ज्यादा, आप साइंस ही पढ़ोगे तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, उसके अंदर भी बायो मतलब जो है कंबाइंड डिफाइन कर दीजिए, उसके अंदर भी उसमें डिफाइन है, उसके अंदर भी उसका डिफरेंशिएशन चलेगा। उसके अलावा ज्योग्राफी में वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी, उसके अलावा हिस्ट्री में वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़िए, फिर इंडिया का पढ़िए, फिर उसमें भी 3 है, पास्ट का, मध्यकालीन, फिर वर्तमान की जो बात होगी करंट का, मॉडर्न। तो उसमें अनलिमिटेड चीजें हैं बच्चों।
इतना आसान नहीं है कि आप उसे शॉर्ट टाइम में कर सके। तो आप मैथ्स English में जो है छह से सात महीने का कोर्स है, मैथ्स आठ से दस महीने मैक्सिमम लगते हैं, रीजनिंग तीन से चार महीने लग रहे हैं, और जीएस में आप दो तीन साल भी पढ़ लीजिए, पूरी तरह से कॉन्फिडेंस की बातें नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन अगर आप आठ से दस महीने इन सब में से किसी, इन तीनों में से किसी को पढ़ते हैं तो ये जरूर कॉन्फिडेंस होगी कि आउट ऑफ हंड्रेड नाइनटी के करीब आप पहुँच सकते हैं। लेकिन वहाँ पे ऐसा कोई श्योरिटी मैं नहीं दे रहा हूँ, मैं किसी की क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, बस जो बच्चों के मन में जो गलत कंसेप्ट है मैं उसी को लेकर आपसे बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमारी बस यही एक कोशिश है कि आपको जो है सच्चाई के बारे में पता हो, आप सही दिशा में प्रयास करें जिससे कि सही Result सही समय पे आपको मिल सके। क्योंकि Result मिले लेकिन लेट से मिले तो उस Result में उतना मजा नहीं आता है, क्योंकि घर में आपके पेरेंट्स आपके जॉब को लेकर चिंतित हैं, उन्हें चाहिए कि एक जल्दी जल्दी उनके लड़के को या उनकी लड़की को जॉब मिले। तो वो तभी होगी जब आप अपने सिलेबस को टाइमली एक पर्टिकुलर स्टिपुलेट टाइम के अंदर आप उसे कंप्लीट करें, फिर जाके उसे रिवाइज कर सके, तब जाके गवर्नमेंट जॉब के लिए आप तैयारी करेंगे। तो टाइम के हिसाब से भी देखोगे तो ये तीनों को आप जुड़ा जोड़ देंगे ना, मैथ, English, रीजनिंग, तब भी उसके बराबर आप नहीं पहुँच सकते हैं। आइए फर्दर बातें करते हैं, इंटरेस्टिंग बातें। अब देखिए ये जो है इस चार्ट से आप समझ जाएँगे कि ये जो है आपका जो है पोर्शन, ये जीएस पोर्शन है। कितना टाइम ले रहा है मैक्सिमम, मुझे तो लग रहा है एटी परसेंट यही चल रहा है। ये आपका मैथ्स का रहा, मैथ्स में ले रहा है इतना टाइम, English में ये जीके मतलब जो रीजनिंग में वो टाइम। तो आप समझ सकते हैं कि आप अपने लाइफ का 60, 70, 80 परसेंट टाइम जो है आपको जो है जीएस में देना होगा, तब जाके वो कवर होगी। आप अपने लाइफ का 20 से 30 परसेंट दे दीजिए तो मैथ्स कंप्लीट हो रही है, 20 से 30 परसेंट दे दीजिए English कंप्लीट हो रही है, 15 से 20 परसेंट दे दीजिए तो आपकी जो है अप्रोक्स में बात कर रहे हैं हम लोग, बात कर रहे हैं अप्रोक्स में, तो रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगी। और देख लीजिए, और मजेदार बातें करते हैं, किस एग्जामिनेशंस में जो टॉप गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस है, कुछ एक के हमने एक एग्जांपल लिए हैं, किस एग्जाम में किस सब्जेक्ट का क्या क्या वेटेज है देख लीजिए। एसएससी में English आती है, मैथ्स भी आ रही है, रीजनिंग भी आ रही है, जीके जीएस भी आ रही है। बैंक में English आती है, मैथ्स आती है, रीजनिंग आती है, जीके आती है, जीएस बैंकिंग में नहीं पूछा जाता, मतलब करंट ओरेंट से ही ज्यादातर आती है। रेलवे में English नहीं आ रही है, वो भी English रेलवे के नॉर्मल एग्जामिनेशंस में नहीं है, हाई लेवल के एग्जामिनेशंस में English है। मैथ्स आती है रेलवे में, रीजनिंग आती है और GK GS. MBA, CAT, MAT, JAT, ये सब जितने भी एमबीए वाले, उसमें English बहुत मेजर रोल है। मैथ्स तो रहना ही रहना है, रीजनिंग बहुत जरूरी है क्योंकि एमबीए में डिसीजन मेकिंग की बात होती है तो वहाँ पे रीजनिंग की जरूरी है। जीके जीएस नहीं है यहाँ पे, एमबीए में जीके जीएस से कोई लेना देना आपका नहीं है।
nda की बात करेंगे, ऑफकोर्स English है, मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है और जीके जीएस है, क्योंकि ये यूपीएससी से कनेक्टेड हो गया। तो अगर आप देखें तो बस एक यहीं पे तो है जहां पे English नहीं है, और वो भी हाल के फिलहाल से एक दो साल के अंदर जो गवर्नमेंट ने जो रेलवे में वैकेंसी निकाली थी उसे देख के सभी बच्चों का एक पलायन जो कहते हैं हम लोग इधर देख रहे हैं। जबकि आपको जो है जॉब की तैयारी करनी है तो ओवरऑल आपको सारे चीजों पे कमांड करना पड़ेगा। और आपने टाइम ड्यूरेशन देखा जी कितना टाइम लगेगा एक चीज को कंप्लीट करने में, उतने में आप दो तीन सब्जेक्ट को कवर करके रह सकते हैं। तो यही चीजें यहाँ पे भी है, अलग अलग एग्जामिनेशंस के हमने बना दिया है, वो एप्लीकेशन में रहेगी, वो आप उसे डाउनलोड करके और डिटेल में तो मतलब जो है आप चीजों को देख लीजिएगा। देखिए बच्चों, मैं एक डिस्क्लेमर बता देता हूं। मैं ये कहना चाहूंगा कि हमारा यहाँ जो मकसद है किसी को भी जीएस को या जीके को क्रिटिसाइज करने का नहीं है, नीचा दिखाने का नहीं है। बस मैं कहता हूं कि सभी चीजें जरूरी है, लेकिन जीएस की तैयारी, अगर आप सिविल की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तब जाके आपको उस लेवल में पढ़ना होगा। अदरवाइज आप बैंक की तैयारी करें, एसएससी की तैयारी करें, nda की तैयारी करें, cds की तैयारी करें, मैनेजमेंट में जितने भी हैं एग्जामिनेशंस की तैयारी करें, एलआईसी की करें, आप जो आईबी इंफॉर्मेशन ब्यूरो की तैयारी करें, सभी में English भी उतना ही मायने रखता है जितना कि और सब्जेक्ट है। और English जो है टाइम बहुत ही कम लेता है, ये टाइम आपका सेव करता है किसी भी एग्जामिनेशंस में। तो इस तरह से जो हम बच्चों को देखते हैं कि वो English से मतलब जो मतलब जो है दूर हो रहे हैं, सिर्फ जीएस ही पढ़ रहे हैं, तो बच्चों उसमें मतलब जो वो आप लॉजिकल बातें नहीं कर रहे हैं, प्रैक्टिकल बनना पड़ेगा। क्योंकि देखो, जैसे कि मेरे एक बहुत ही अच्छे मित्र ने मुझे थोड़ा दिन पहले ही बताया था कि दो चीजें होती है, एक होता है आपके शौक और एक होती है जरूरत। तो जैसे कि आपके शौक है कि सिविल सर्विस मुझे करना है, मुझे आईएएस बनना है, तो आपका शौक है, वो आपका शौक है। लेकिन अभी आपकी जरूरत क्या है? एक गवर्नमेंट जॉब पाना, एक गवर्नमेंट जॉब इमीडिएटली आपका पाना। तो पहले आप एक जरूरत को पूरा करेंगे, तब जाके घर वालों को थोड़ा सा कंफर्ट, सोलेस मिलेगा, आराम मिलेगा, तब जाके आप जो उसके बाद सो जो है, जब आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक हो जाएगी, आप सारे इन सब परेशानियों से बाहर निकलेंगे, तो आप जो है उस अपने जो शौक है, शौक को पूरा करने के लिए फिर आप टाइम दे पाएंगे। लेकिन सबसे मेन होता है आपकी जरूरत। तो वर्तमान में आपकी जरूरत क्या है? जल्दी से जल्दी एक गवर्नमेंट जॉब को पाना। और जितने भी एग्जामिनेशंस आती है, जितनी भी आपकी जो एग्जामिनेशंस है, जो भी एग्जामिनेशंस है, देख लीजिए, English भी उतना ही मायने रखता है। तो इसलिए बच्चों आपको English पे भी, मैथ्स पे, रीजनिंग पे भी उतना ही फोकस करना चाहिए कि जो के और सब चीजें हैं। और ध्यान रखिए ये अनलिमिटेड है। मैं जीएस की बिल्कुल भी आलोचना नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको आईना दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट जॉब पाते हैं तो इससे आपके माता पिता का नाम रोशन होगा और आपको भी एक कंफर्ट मिलेगा कि आपने अपने माता पिता के लिए कुछ जो है अचीव किया है, उनको जो है एक रिटर्न के रूप में कुछ ना कुछ गिफ्ट हम टोकन ऑफ लव के रूप में दे रहे हैं। तो इसलिए बच्चों सभी चीजें मैंने एक एनालाइज करके बता दी है कि किसका क्या है, कौन से एग्जामिनेशंस में कौन सा नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं, कितना एग्जामिनेशंस में जीएस आ रही है, कितना में English आ रही है। सभी एग्जामिनेशंस में तो English आ ही रही है, एक रेलवे को छोड़ दें तो क्यों ना हम उसकी भी तैयारी करें, और जब उसकी तैयारी हम छह से आठ महीने के अंदर बेस्ट, बेहतरीन से बेहतरीन कर सकते हैं, तो क्यों ना हम भी उस पर भी फोकस करें, क्योंकि उसके अलावा सभी एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन आ रही है। और सीईटी की भी बात अगर करें, जिसके लिए मैं एक अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, तो उसमें भी आपके अगर सिलेबस रही तो फिर वो भी देखना पड़ेगा आपको। तो इसलिए बच्चों टाइम है, आप लॉजिकली सोचिए, तैयारी कीजिए और लॉजिकली तैयारी करिए, जिससे कि आपको जल्द से जल्द एक सरकारी नौकरी मिल सके। और उसमें learn English with Rakesh Ranjan Jha, मैं Rakesh Ranjan Jha आपके साथ हमेशा कदम से कदम मिला के चलूंगा। कोई भी दिक्कत होगी पढ़ाई से रिलेटेड तो हमारा इंस्टीट्यूट हमेशा आपके सेवा में तत्पर रहेगा, क्योंकि हमारा एक ही सपना है कि किसी भी बच्चे को, किसी भी बच्चे को English में कमजोरी के कारण किसी गवर्नमेंट जॉब में हार का सामना ना करना पड़े, और उसकी गारंटी हम लेंगे, उसकी जिम्मेदारी हम लेंगे कि किसी भी बच्चे को, हमारे किसी भी स्टूडेंट को, जो भी स्टूडेंट है, चाहे वो बिहार के हो, दिल्ली के हो, पूरे ऑल ओवर इंडिया के किसी भी बच्चे को English में उसे उस मुकाम तक पहुंचा देना है जिसे किसी भी एग्जामिनेशंस में वो टोटल आउट ऑफ टोटल लाके दिखाएं और अपना, अपने माँ बाप और अपने इंस्टीट्यूट का नाम रोशन करें। तो बच्चों हम लोग हमेशा आपके साथ हैं, बस प्रैक्टिकल सोचिए, लॉजिकल सोचिए और जल्द से जल्द एक गवर्नमेंट जॉब लीजिए। तो यही रुकते हैं, जय हिंद।